हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? अगर आप लोग हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकॉन को दबा दो। लास्ट एपिसोड की एंड में हमने देखा था सोंगवन मिस्टर हवान को शिप से गिरा देता है। Episode 4 की शुरुआत में शिप का वर्कर मिनी बोट लेके मिस्टर हवान को पानी से निकाल लेते हैं। उसके बाद सोंगवन थोड़ा रिलैक्स होकर सोचता है, मैंने अभी अभी क्या किया, मेरा शरीर तो मेरे कंट्रोल से बाहर था। उसके बाद हम येजुन को देखते हैं जो कसीनो की रूम की तरफ जा रहा था। वो जाते जाते सोचता है, मॉर्टल्स तो बहुत कमजोर हैं, यह एक छोटा सा हार्ट पॉइजन था, लेकिन वो इसे भी संभाल नहीं पाए। येजुन सीसीटीवी को देखकर सोचता है, अगर यह सीसीटीवी नहीं है तो यह इतना आसान भी नहीं होगा जितने में। और वो इतना सोचते सोचते कसीनो के रूम के पास पहुंच जाता है। उसके बाद वो दरवाजा खोल के अंदर चले जाता है। अंदर बहुत सारे लोग खेल रहे होते हैं। येजुन सोचता है, चलो मुझे देखने दो इस स्टेज में कितने मुझे हरा सकते हैं। नेक्स्ट सीन में क्रूज शिप के ऑफिस का सीन दिखाया जाता है। एक आदमी किसी को कह रहा होता है, तुमने क्या कहा? यह फंक्शन और उनका वाइफ की एक्सीडेंट हो गया है। इस आदमी का नाम गैम्बलर किंग मिस्टर चेंगसेन है। मिस्टर चेंगसेन कहता है, ऐसा नहीं हो सकता, तुमने अभी अभी कहा था कि ये फैमिली के लोग अभी शिप पर हैं। वो बंदा कहता है, किसी ने ये फंक्शन के नाम का इस्तेमाल किया है। बाद में मैंने लोगों से सुना कि ये फंक्शन और उनका वाइफ की कार एक्सीडेंट में डेथ हो गया है और जो इनविटेशन को इस्तेमाल कर रहा है वो उनका बेटा येजुन है। मिस्टर चेंगसेन कहता है, उनका उनका कैसे डेथ हुआ? वो बंदा कहता है, रिपोर्ट के मुताबिक कार का ब्रेक फेल हो गया था। पुलिस ने सोचा कि यह एक एक्सीडेंट था, लेकिन मुझे नहीं लगता कि यह इतना आसान है। उसके बाद वो सोंगवन के बारे में बताने लगता है। यह फंक्शन की डेथ के पहले उनका सारा प्रॉपर्टी उनके भतीजा ये सोंगवन के लिए छोड़ गए थे, जबकि अपनी खुद का बेटा येजून को कुछ भी नहीं दिया, सिर्फ कर्ज के अलावा। यह कोइंसिडेंट से कहीं ज्यादा है। मिस्टर चेंगशन कहता है, यह जरूर बड़ी मुसीबत होगा, ऐसा करो येजून को मेरे पास बुलाओ। उस बंदा का नाम अभी मेंशन नहीं किया गया है। वो बंदा कहता है, मुझे अभी अभी जानकारी मिली है कि येजुन ने स्नो क्रूज को छोड़ा। और मिस्टर चेंगशन कहता है, और क्या? वो बंदा कहता है, येजुन ने हमारे कसीनो से 30 मिलियन जीत लिया है। उसके बाद हम मिस्टर चेंगशन को सीसीटीवी रूम में देखते हैं, जो सीसीटीवी फुटेज चेक करने के लिए आए थे। सीसीटीवी चेक करने वाला बंदा कहता है, मैंने उसके हरकत देखा जब वो 5 मिलियन जीता था, लेकिन मुझे वो चीटिंग करते हुए नहीं मिला। जब उसने 30 मिलियन जीते तो मैंने खुद को पाया, लेकिन वह पहले ही कैश में बदल गया और कसीनो छोड़ दिया। मिस्टर चेंगशन कहते हैं, उसका कितना फाइनेंस है अभी? एक खूबसूरत लड़की बोलती है, 1000। मिस्टर चेंगशन कहते हैं, क्या यह सुपर पावर नहीं है? वो लड़की कहती है, नहीं, मैंने वहां जाने के बाद वहां के एनवायरनमेंट को स्कैन किया था, उस जगह से इलेक्ट्रिक वेव निकाल रहा है। मिस्टर चेंगसेन कहते हैं, ऐसा लगता है कि यह बच्चा इतना भी आसान नहीं है। मिस्टर चेंगसेन सीसीटीवी में येजुन का फोटो देखकर कहते हैं, वैसे भी तुम्हारा फैमिली का मेरे ऊपर बहुत एहसान है, मैं इस एहसान को तुम्हें जरूर वापस करूंगा। नेक्स्ट सीन में हमें हॉटिंग अपार्टमेंट को दिखाया जाता है, जहां पे येजुन एक अपार्टमेंट खरीदने के लिए आया था। उसके साथ एक लेडी एम्प्लॉय होता है। लेडी एम्प्लॉय येजुन को कहती है, मेरा फ्लैट 120 स्क्वायर मीटर का है, जिसमें 2 बेडरूम, एक लिविंग रूम, बालकनी और एक लिफ्ट शामिल है। इस कमरे में फर्नीचर अभी भी नया है।
अगर आप चाहें तो मैं उन्हें आपके पास छोड़ सकता हूँ। मैं इसे अपने दम पर बेच रहा हूँ बिना किसी एजेंसी की मदद के, इसलिए मैं इंस्टॉलमेंट पे नहीं दूंगा। येजून कहता है, यह काफी अच्छा है। उसके बाद वो उस रूम में एक घोस्ट स्पिरिट को देखता है। येजून सोचता है, तो यह इसका रीजन है इतनी सस्ते में अपार्टमेंट को बेचना। यहाँ पहले किसी का डेथ हो चुकी है। लेडी एम्प्लॉय बोलती है, आप सोच रहे होंगे यह फ्लैट इतना सस्ता क्यों है। मैं बताती हूँ, यह फ्लैट मेरी बेटी के लिए था, लेकिन वो वापस आने से पहले वह गायब हो गया। एक साल हो गया और अभी भी उसकी कोई सुराग नहीं मिला। जब भी मैं यहाँ आती हूँ मुझे लगता है कि मेरी बेटी मेरे पास है। मेरे पति को डर था कि मुझे मानसिक समस्याएं हो सकती हैं, इसलिए मैंने इस फ्लैट को सेल में रखा था। येजून कहता है, मैं ईमानदार लोगों से चीजें खरीदना पसंद करता हूँ। मैं यह फ्लैट लेना चाहता हूँ, जब आप देना चाहते हैं तो। लेडी एम्प्लॉय बोलती है, मेरे हस्बैंड इस बेटिंग अपार्टमेंट का एस्टेट एजेंट है, आप आज पेमेंट कर सकते हैं। कुछ देर रुको, मैं डॉक्यूमेंट्स लेने के लिए जा रहा हूँ। उसके बाद वो वहां से चले जाता है। उसके बाद येजून उस गोस्ट को बाहर निकालने के लिए बोलता है। वो गोस्ट एक क्यूट सी लड़की होता है। गोस्ट लड़की कहती है, क्या तुम मुझे देख पा रहे हो? येजून कहता है, हाँ क्यों नहीं। गोस्ट लड़की कहती है, लेकिन मेरी मॉम डैड मुझे देख नहीं पा रहे हैं, वे मुझे देख और सुन नहीं सकते कि मैं क्या करता हूँ। येजून उस गोस्ट लड़की को पूछता है, क्या तुम उनके बेटी हो? गोस्ट लड़की हाँ कहता है। येजून कहता है, मुझे बताओ क्या हुआ था, क्योंकि यह अब मेरा घर है। और इसी के साथ हमारा Episode 4 खत्म होता है।